किसी राजनीती से प्रिर्त होकर के कोई सब्द नहीं बोल रहा हूँ मैं जो बोल रहा हूँ ठीक बोल रहा हूँ मैंने जो अपना ब्यक्तब दिया उस ब्यक्तब पर मैं आड़ा हुआ हूँ कि संक्राचारों को सोने के चवार, सोने के चछत, सोने के पात्रों की जरुवत नहीं है जगद गुरुओं को इन चीजों की आभशेक्ता नहीं है जो संत हो करके सोना चांदी से प्रेम करते हों किस बात के संत्र है यह किस बात का जो की लोगों को उपदेश दे रहे हैं मैं कहा रहा हूँ ऐसे जगत गुरू ऐसे संक्राचार जो सोने चांदी के पात्रों में भोजन करते हो वो संतों की गर्मा को धूमिल कर रहे हैं तो मैं यह कहना चाहूँगा या तो इन चीजों से आड़मबर से हट जाई है नहीं ठीक नहीं है आप चांदी के पात्रों में भोजन करते हो सोने चांदी के शिंगासन पर बैठते हो और इसके अलावा गाय मा के नाम पर तुम धलाली खाते हो 300 करोड रुपे सभी संक्राच चाहरों ने जगत गुरू निये इसलिए मिलके खाए कि चुनाब के दोरान कोई भी ये ना कहे कोई गाय का मुद्दा ना ले राम जर्म हमी का मुद्दा ना ले चुनाब के दोरान तुम चुप पड़ गए और तुम्हें अच्छी प्रकार से मालू है कि भारत सरकार, चाहे वो बीजेपी हो, चाहे कॉंग्रेस हो, कोई भी क्यों ना हो, वो तीन हजार, साड़े तीन हजार गाये रोजाना कटवा करके बिदेसों के लिए भेजते हैं, और कोई मुसल्मान यदि एक गाये काड़ देत तो साधान व्यक्ति से भी घटिया किस्म के हो, हलांकि लोग मुझे बिद्रोई कहेंगे, हिंदू धर्म का बिरोधी कहेंगे, पर मैं सत्य कह रहा हूं हिंदू धर्म को, इन संक्राचाहर और जगदूरों ने, जो केवल गाये के मास्की धलाली खाते हैं, इन्होंने गलत क रखा है, मैं इनका ब्रोध करता हूं, मैं हिंदू सेना राष्टिय अद्दक, अंतर राष्टिय ब्रामन समाज राष्टिय अद्दक, मेरा नमबर है 9927404606, आप कमेंट कर सकते हैं, पर पुने कह रहा हूं, ये संक्राचाहर ने, ये पाखंड बाद है, इस पाखंड बा ।